Hello friends, मैं Mohit Pathak और आपका स्वागत करता हूं आप ही के YouTube channel Stockia just dare to invest पर। आज मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूं जो कि इस स्टॉक मार्केट की इंडस्ट्री में ट्रेडर्स या स्पेकुलेटर्स या फिर म्यूचुअल फंड हाउस या फिर यूँ समझ लीजिए कि D I Is, F I Is, उन सब के द्वारा सबसे ज़्यादा यूज़ में लाई जाती है। इवन मैं इसको सबसे ज़्यादा यूज की जाने वाली स्ट्रेटजी समझता हूँ। ये सबसे ज़्यादा यूज होती है तो जाहिर सी बात है ये थोड़ा सा टफ भी होगा। क्लियर? तो ये वीडियो जो है, ये वीडियो मैंने support and resistance के लिए बनाया हुआ है, उसका नाम है support and resistance strategy. अगर आपके पास टाइम है, देखिए मैं पहले से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपके पास टाइम है तो आप ये वीडियो देखिए, 25 से 30 मिनट का ये वीडियो हो सकता है। क्लियर? और ये पार्ट वन है, support and resistance में पार्ट वन है। ये support and resistance जो डेफिनेशन है नॉर्मल, जैसा आपने मार्केट में सीखा होगा वो बाकी सब ठीक है, आप उसको सीख सकते हैं, पर ये पूरा का पूरा support and resistance मेरी अपनी माइंडसेट के हिसाब से ये बना हुआ है। मैंने अपने माइंडसेट के हिसाब से इसको कैसे ट्रेड करोगे वो बताया हुआ है। सो ये वीडियो पार्ट वन है support and resistance का, इसका एडवांस पार्ट आएगा आगे। अगर आप जानते हो पहले से ही, आपको लगता है कि नहीं मैं बेसिक और ये support and resistance का इस, बेसिक वर्जन नहीं जानना चाहता, तो आप डेफिनेटली इसको स्किप कर सकते हो। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो वीडियो को लाइक करके अपने save to watch list later में आप उसको ऐड कर सकते हो, फिर जब बाद में आपको टाइम मिले तो आप उसको देख सकते हो। तो मैं आज अब चर्चा करता हूँ support and resistance के बारे में। तो जैसा कि मैंने कहा, सबसे ज़्यादा यूज की जाने वाली ये स्ट्रेटजी है इंडियन स्टॉक मार्केट इंडस्ट्री में, सबसे ज़्यादा इसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो support and resistance एक्चुअली होता क्या है भाई, कहाँ से किसी को सपोर्ट मिलेगा, कहाँ से किसी को रेजिस्टेंस मिलेगा, वो क्या होता है, तो हम उसकी नॉर्मल डेफिनेशन पे चलते हैं। ओके, और अगर आपको ये अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और दूसरों के साथ शेयर करिएगा। तो सपोर्ट, देखिए सपोर्ट का मतलब क्या होता है, जैसे कि आपको मालूम है नॉर्मल आप इंग्लिश इतनी तो मालूम ही होगी। तो इसमें क्या होता है कि किसी प्राइस को जब नीचे एक कहीं एक लेवल होता है जहां पे हमें सपोर्ट की आवश्यकता होती है। दूसरा रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस मतलब कि एक ऐसा लेवल होता है या फिर एक ऐसा जोन होता है या रेंज होता है जहां से प्राइस को वापस नी, नीचे आने की पॉसिबिलिटी बनती है। तो अगर मैं एक वर्ड बोलता हूं, मैं कोट करता हूं, history repeats itself, history repeats itself. अगर मैं ये बोलूं support and resistance के लिए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, ये बिल्कुल उसी तरीके से होता है। यानी जो हिस्ट्री होती है, इतिहास होता है, इतिहास अपने आप को पुनः दोहराता है। support and resistance में भी वही होता है। सपोर्ट एक बार जहां बना है, अच्छा सपोर्ट है, तो वापस वो दोहरेगा, उसको वापस वो रिटर्न प्राइस मूव होगी ऊपर की साइड। और रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस अगर स्ट्रांग है तो वहां से वापस वो नीचे की साइड प्राइस आएगी। That's why I call history repeats itself. Clear? अब दूसरी चीज, आपने एक और स्ट्रेटजी सीखी होगी या नाम सुना होगा, ब्रेकआउट, क्या ब्रेकआउट? देखिए सबसे ज्यादा जो ट्रेडिंग होती है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बेस पे होती है, उसके बाद जो ट्रेडिंग होती है वो ब्रेकआउट पे होती है। क्लियर? तो ये जो ब्रेकआउट होता है, ये ब्रेकआउट की मम्मी है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, समझ रहे ना? ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस से ही ब्रेकआउट पैदा हुआ है, समझ रहे ना? जो Technical टर्म में आपको सिखाते हैं, जो Technical analysis की क्लास लेते हैं, सिखाते हैं, यहाँ पे आपको सभी चीजें फ्री में मिलने वाली है, आगे डेली वीडियोस आएंगे। तो वो यहाँ पे मैं सीधे बता रहा हूँ कि ये जो ब्रेकआउट होता है ना, ब्रेकआउट के स्ट्रेटजी की मम्मी होती है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, यहीं से वो पैदा हुआ है। दूसरा एक दू-, ती-, दूसरी स्ट्रेटजी है ट्रेंड। ट्रेंड क्लियर, ट्रेंड। तो ट्रेंड जो है ना वो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का पड़ोसी है, नेबर है, वो उसके आजू बाजू में रहता है। क्लियर? तो अब हम चलते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की डेफिनेशन जान लेते हैं कि भाई डेफिनेशन देखो, जानना होता है कि किसी भी चीज की थ्योरी पढ़नी जरूरी होती है, फिर आप आगे उसमें Technical में चलता हूँ। तो ये मैं थ्योरी पे चलता हूँ, फिर उसके बाद मैं चार्ट पे जाऊंगा। Technical चार्ट में अलग अलग 10 से 15 चार्ट में मैं टेस्ट करवाऊंगा कि देखो यहाँ पे ये सपोर्ट है, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस है, ये माइंडसेट होगा और ये बेसिक है, चूंकि मैं सिर्फ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ही बताऊंगा, ये एडवांस आपका क्लियर हो जाएगा, पक्के हो जाओगे आप उसमें, तब मैं इसका नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा एडवांस। और जो उसके ऊपर का वीडियो होगा तीसरा पार्ट जब इसका आएगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पार्ट 3, वो एकदम एडवांस होगा, एकदम Technical होगा। उसके बेस पे मैं आगे आपको आने वाले दिनों में 2 से 3 ट्रेड लेकर के लाइव ट्रेड दिखाऊंगा, लाइव वीडियो बनाऊंगा। क्लियर? तो जो आज मैं पढ़ा रहा हूं या जो मैं आज सिखा रहा हूं तो उसको सीखिए, फिर नेक्स्ट जब वीडियो आएगा उसको देखिएगा, फिर जब तीसरा वीडियो आएगा उसको देखिएगा, और फिर लाइव ट्रेड करूंगा। इसके बेस पे आप अभी से ये चीज क्लियर हो जाओगे और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। क्लियर? सो चलिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अगर हम छोटी सी बात करें तो support is the lowest price that a stock trends, uh, tends to trade at, यानी एक ऐसा लोवेस्ट प्राइस होता है जहां पे एक स्टॉक नीचे, सबसे नीचे के साथ जहां पे वो टेंड, uh, उसकी टेंडेंसी होती है कि वो यहाँ पे ट्रेड करे। Clear? Support occurs where a down trend is expect, uh, is expected to pause due to a concentration of demand. ये किस लिए होता है? क्योंकि जब ऊपर से सेलिंग आती है, क्लियर, जब ऊपर से सेलिंग आती है यानी प्राइस नीचे आ रही है, तो प्राइस जब नीचे आती है तो वो एक लालच बढ़ता है। क्या बढ़ता है? लोगों के अंदर लालच बढ़ता है और वहां से डिमांड बढ़ता है। डिमांड मीन्स लोग खरीदने के लिए वहां पे वापस आ जाते हैं। लोगों को मालूम ही होता है कि ये यहां से नीचे, इसके नीचे ज्यादा नहीं जा सकता, तो वहां से वो डिमांड आ जाती है और लोग बाई करने के लिए दौड़ने चले जाते हैं। और जब लोग बाई करते हैं तो वहां से वो एक वापस घूम जाती है एक पर्टिकुलर लेवल से, जहां पे डिमांड और सप्लाई दोनों में मिसमैच हो जाता है, यानी जहां पे सप्लाई कम हो जाती है और डिमांड बढ़ जाती है। समझ रहे ना? जहां पे सप्लाई कम हो जाती है और डिमांड बढ़ जाती है, यानी जब जहां पे लोग सेल करना कम कर देते हैं और खरीदना ज्यादा कर देते हैं, वहीं से वो प्राइस घूम जाती है और उसको बोलते हैं सपोर्ट। क्या बोलते हैं? सपोर्ट। ओके, यहाँ पे देखिए सीधे सीधे या, या पॉज करके लिख भी सकते, पढ़ भी सकते हो, यहाँ पे पता चल जाएगा।
अब दूसरा Resistance, भाई ये Resistance क्या है? Resistance का मतलब क्या होता है कि एक पर्टिकुलर एक जोन होता है ऊपर की साइड, चार्ट में अगर बताना चाहूं तो ओके, यहाँ पे एक देखिए जोन होता है जहां जहां से प्राइस वो वापस नीचे आना चाहती है, तो उसी को बोलते हैं Resistance. ओके, तो Resistance में अगर मैं डेफिनेशन लूं, the resistance is the highest price that a stock tends to trade at. Clear? इसका मतलब कि एक हाईएस्ट प्राइस होती है जहां पे स्टॉक ट्रेड करना चाहता है। क्लियर? और उसके नीचे जब देखिए resistance occurs where uptrend is is expected to pause due to concentration of supply, यानी Resistance तब आता है, तब मिलता है, तब पैदा होता है जब सप्लाई का कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। क्लियर? यानी इसको सीधे सीधे मतलब समझते हैं, जिन्होंने नीचे से पोजीशन बना रखी है, जब वो ऊपर जा रहा है, प्राइस ऊपर घूम रही है, भाग रही है, तो वहां से वो प्रॉफिट बुक करने का लालच उनमें बढ़ जाता है। यहाँ पे देखिए सीधे सीधे लिखा है as the price increases greed of profit booking. Clear? यानी जब प्रॉफिट बुक का लालच बढ़ जाता है तो लोग सेल करना शुरू कर देते हैं, और जब सेल करना शुरू कर देते हैं तो एक ऐसा टाइम आता है जहां पे डिमांड घट जाती है सप्लाई से। क्लियर? यानी सप्लाई बढ़ जाती है, यानी जब लोग वो प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर देते हैं तो वो सेल करना शुरू कर देते हैं, और एक ऐसा पर्टिकुलर लेवल आता है, सर्टेन प्राइस आती है और एक जोन आता है जहां पे सप्लाई ज्यादा बढ़ जाती है, यानी लोग सेलिंग ज्यादा करने लगते हैं और बाइंग कम होने लगती है, वहां से वो प्राइस रिवर्स हो जाता है, उसको बोलते हैं Resistance. क्लियर? ये एक सीधे सीधे कॉन्सेप्ट हो गया, ये डेफिनेशन है। वैसे डेफिनेशन की कोई मतलब है नहीं, कौन सा हमें एग्जाम पास करना है, हम Technical की चीजों पे चलेंगे। The strength of a support and resistance is directly proportional to the number of times. अब इसका देखिए मतलब ये जो मैथ वाले हैं उनको पता होगा, directly proportional, directly proportional means that के जितना ज्यादा नंबर, जितनी ज्यादा नंबर बार, जितनी ज्यादा बार प्राइस किसी पर्टिकुलर लेवल से ऊपर गई होगी और प्राइस किसी पर्टिकुलर लेवल से नीचे आई होगी, उतने ही ज्यादा स्ट्रांग वो जो वो Resistance जोन कहा जाएगा। अब इसको जोन कह लेते हैं। देखिए जोन इसलिए होता है क्योंकि भाई 405 से ही हर बार घूमेगा ऐसा तो जरूरी है नहीं, समझ रहे हैं ना। 410 पे घूम 410 से घूम सकता है, 415 से घूम सकता है, 404 से घूम सकता है, 406 से भी घूम सकता है। तो 406 से 404 से लेकर के 415 तक एक जोन कहलाएगा जहां से प्राइस घूम रही है। पर्टिकुलर यहां पे कुछ होता नहीं है। तो ये जितना ज्यादा नंबर, जहां जितनी ज्यादा बार प्राइस किसी पर्टिकुलर लेवल से ऊपर जाएगी और किसी पर्टिकुलर लेवल से नीचे आएगी, उतना ही ज्यादा उस जोन को यानी support and resistance को स्ट्रांग माना जाएगा। ओके, अब यहां पे देखिए, अब एक चीज और मैं बता देता हूं, support and resistance हमेशा एक जैसा होगा ऐसा जरूरी नहीं है। support and resistance जो होता है टाइम फ्रेम के हिसाब से अलग अलग होता है। अगर आप वन आवर का चार्ट देखोगे तो उसमें कई support and resistance मिलेंगे। अगर आप वन डे का चार्ट देखोगे तो वहां पे कई support and resistance मिलेंगे। और अगर आप कहीं आगे देखोगे, डेली के बाद वीकली में जाओगे, मंथली में चले जाओगे, तो आपको कहीं और ज्यादा support and resistance वहां पे देखने को मिलेंगे। क्लियर? तो अब ये मैं थियरी बता रहा हूं, फिर उसके बाद मैं चलूंगा आपको आगे प्रैक्टिकल सिखाने, क्योंकि ये थियरी आप याद रखेंगे तो ही प्रैक्टिकल आपको काम आएगा।
अब देखिए भाई ये support and resistance जो है वो किसके लिए, किसके काम में आता है, समझ रहे ना, किसके काम में होता है। ये support and resistance जो काम में आता है वो सबसे ज्यादा शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के काम में आता है। यानी शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग जो एक वीक से लेकर के, यानी बीटीएसटी भी पकड़ सकते हो, एक दिन से लेकर के दो वीक और एक महीने तक जो ट्रेड करना चाहते हैं, ये शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग होती है, उनके लिए support and resistance सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होता है। अब support and resistance कितने टाइप का होता है, चलिए support and resistance कितने टाइप का होता है मैं वो भी बता देता हूं। तो support and resistance जो होता है वो आगे ये दो टाइप का है। उसके पहले ये समझ लीजिए कि how to identify, how to identify हम आगे चलते हैं, पहले तो जान लेते हैं कि कितने टाइप का होता है। पहला होता है flat support and resistance. Flat, clear, flat मतलब यहां से वो एक पर्टिकुलर ऐसे घूमेगी, ऐसे ये माउस मेरा कर्सर जो घूम रहा है वहां से घूमेगी। और एक ट्रेंडिंग support and resistance होता है। अगर मैं आपको चार्ट दिखाना चाहूं तो मैं ये कार्ड चार्ट देख लीजिए, ये फ्लैट support and resistance मैं चार्ट पे आपको दिखाता हूं। ये देखिए फ्लैट Resistance है, यानी ऊपर की साइड Resistance हमेशा, Resistance हमेशा ऊपर की साइड होगा। प्राइस की, करंट मार्केट प्राइस की, जो आप समझ लीजिए करंट मार्केट प्राइस के ऊपर ही हमेशा Resistance होगा, Resistance कभी नीचे नहीं होगा, समझ रहे ना। और करंट मार्केट प्राइस के नीचे ही support होगा, support कभी ऊपर नहीं होगा करंट मार्केट प्राइस के। यानी करंट मार्केट प्राइस से ऊपर जहां बार बार प्राइस घूम रही है, नीचे जा रही है, और करंट मार्केट प्राइस से नीचे जहां प्राइस वापस रुक करके ऊपर आ जा रही है, उसको support और ऊपर वाले को Resistance समझेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये जो मैंने लेवल बताया बनाया हुआ है यहाँ पे, ये देखिए एक बार यहाँ से यहाँ पे प्राइस आई और घूम गई नीचे, फिर ये वापस गई और फिर उसी लेवल से नीचे आ गई, फिर ये नीचे गई, फिर ये ऊपर गई, फिर वहां से वो रह करके थोड़ा सा टाइम पास करके, टाइम पास हो गया चलो निकल लो, नीचे आ गई, फिर वो वापस ऊपर गई, थोड़ा सा टाइम पास किया, फिर नीचे आ गई, फिर वो ऊपर गई, फिर नीचे आ गई, समझ रहे ना। तो ये जो एक सीधी रेखा में बना हुआ है, सीधी रेखा में मींस that के ये जो सीधी रेखा में बना हुआ है, समझ रहे ना, एक सीधी रेखा में जो बना हुआ है उसको बोलते हैं फ्लैट Resistance, और जो सीधी रेखा में नीचे बनेगा उसको बोलेंगे फ्लैट support. चलिए देखते हैं फ्लैट support कहां पे है। ये देखिए बना है फ्लैट support. अब यहाँ पे एग्जांपल आपको क्लियर हो जाएगा, flat resistance and flat support आपको पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पे प्राइस नीचे आई एक बार, ये ऊपर गई, फिर यहाँ से वो ऊपर गई, फिर नीचे आई, यहाँ पे support लेकर वापस ऊपर गई, फिर नीचे आई, फिर ऊपर से नीचे आई, फिर ये नीचे आई, यहाँ से वापस घूम गई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे आई, यहाँ से वापस घूम गई। तो ये चार बार इसने support लिया है, तो ये सीधी रेखा में है, क्लियर, ये सीधी रेखा में है, इसको हम बोलेंगे फ्लैट। फ्लैट मीन्स ऐसे सीधे वाला, clear, flat support and flat resistance, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। दूसरा क्या है भाई, ट्रेंडिंग support and resistance है। फ्लैट तो पता चल गया, चलो ऊपर नीचे बराबर बना होगा। तो ट्रेंडिंग क्या है, ट्रेंडिंग में भी support and resistance होता है। कैसे, चलिए अब मैं ट्रेंडिंग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आपको बताता हूं। मैं पहले ये पूरा सब कुछ इरेज कर दूं। अब देखिए ट्रेंडिंग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या होता है। ये होता है ट्रेंडिंग, चाहे वो ऊपर की साइड हो ट्रेंड हो और चाहे नीचे की साइड ट्रेंड हो, समझ रहे हैं ना। ट्रेंड ऊपर के साइड भी हो सकता है, ट्रेंड नीचे की साइड भी हो सकता है। यहाँ पे पकड़िए, देखिए इसको सीधे और थोड़ा ले लीजिए तो आइडिया मिल जाएगा, समझ रहे हैं ना। अभी मैं सिर्फ डेमो बता रहा हूं, डेमो मीन्स ये बेसिक है। एडवांस में मैं इतना एडवांस आपको कर दूंगा ना कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में आप खुद ट्रेड करने लगोगे और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में कम, बताना कि क्या बेनिफिट हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे ये ट्रेंडिंग कहलाएगा, ये ट्रेंड अप ट्रेंड का है, सपोर्ट ये अप ट्रेंड का है, तो नीचे की जो लाइन है ये सपोर्ट है, यानी स्टॉक जो था वो ट्रेंड में था, ऊपर जा रहा है पर्टिकुलर किसी एक लेवल से, यहाँ पे देखिए ऊपर जा रहा है पर्टिकुलर किसी एक लेवल से नीचे आ गया, वो आप <coughs> सॉरी वहां पे वो थोड़ा सा टाइम स्पेंड किया, सपोर्ट लिया, वापस वो नीचे गया, ऊपर गया, वहां से ऊपर से जाकर के पर्टिकुलर किसी लेवल पे देखिए ये लेवल मैच नहीं कर रहा है, समझ रहे ना, ये लेवल नीचे है और ये लेवल ऊपर है, इसीलिए फ्लैट और ट्रेंडिंग में डिफरेंस है, समझ रहे ना। फ्लैट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अलग है और ट्रेंड वाला सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस अलग है। तो ये देखिए ऊपर जा रहा है, फिर उसके बाद ये नीचे आया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर ये ऊपर गया, फिर वो वापस नीचे टाइम स्पेंड किया, नीचे गया, फिर ये ऊपर गया, फिर ये थोड़ा सा और ऊपर गया, फिर वहां से नीचे आया, फिर ये सपोर्ट लिया यहाँ पे, फिर ये ऊपर वापस ऊपर गया, टाइम स्पेंड किया, नीचे आया, फिर वापस सपोर्ट लिया और फिर ऊपर गया और निकल गया। तो यहाँ पे ये जो ऊपर वाला है ये ट्रेंडिंग रेजिस्टेंस है और ये जो नीचे वाला है ये है ट्रेंडिंग सपोर्ट। इसी दोनों चीजों को मिला करके पहला चीज सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, दूसरा ट्रेंड लाइन, एक नई चीज बन के आती है चैनल। आप लोगों ने सुना होगा चैनल पैटर्न। चैनल पैटर्न क्या होता है? वो चैनल पैटर्न यही है, इसी को बोलते हैं चैनल पैटर्न। आप समझ लीजिए चैनल पैटर्न क्या होता है। पर्टिकुलर जब कोई स्टॉक ट्रेंड में होता है, किसी चैनल में होता है, तो ट्रेंड लाइन टच करके, बना करके, ड्रॉ करके हम उसमें ट्रेड ले सकते हैं इजीली। सब क्लियर? ये ट्रेड करना मैं आपको सिखाऊंगा कैसे ट्रेड करना है, वो सब चीजें अच्छे से सिखाऊंगा, पर ये पार्ट वन है, पार्ट टू और पार्ट थ्री। पार्ट थ्री के बाद आपको ट्रेडिंग करके मैं दिखाऊंगा, इसी के बेस पे जो मैंने सिखाया है फिर आपको पता चलेगा कि किस तरीके से काम होता है शेयर मार्केट में। तो देखिए अब बेसिकली आपका कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया होगा कि भाई फ्लैट सपोर्ट क्या है, फ्लैट रेजिस्टेंस क्या है और ट्रेंडिंग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या है, ये आपको आइडिया मिल गया, क्लियर। अगर मैं आपको डाउन ट्रेंड का दिखाना चाहूं तो डाउन ट्रेंड कब था किसी स्टॉक में, ये मैं निफ्टी का देख रहा हूँ। चलिए काम करते हैं, हम यहाँ पे ओपन करते हैं। भाई ये रिलायंस है, इसमें डाउन ट्रेंड कहाँ से दिखेगा? ये कोई छोटा मोटा थोड़ी है, ये रिलायंस है, समझ रहे ना। चलिए ग्रेसिम, तो ग्रेसिम देखिए, ये ट्रेंडिंग डाउन ट्रेंड में support and resistance है, समझ रहे ना। ये आपको, आप इसको भी पहचान लीजिए। देखिए पहचान जरूरी होती है, अगर पहचान नहीं होगी तो फिर आप उसमें ट्रेड ही नहीं कर पाओगे, क्लियर। इसलिए मैं दिखा रहा हूं। तो देखिए यहाँ पे पर्टिकुलर लेवल पे ये था, नीचे चला गया, क्लियर, और वहां से सपोर्ट लेकर के फिर ये ऊपर ऊपर गया, फिर थोड़ा सा नीचे आया, फिर ऊपर गया, वहां से फिर नीचे चला आया, यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, क्लियर। एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर ये नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे इस लेवल पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे गया, फिर ये ऊपर थोड़ा सा आया, वहां पे भी रेजिस्टेंस फेस किया, फिर ये नीचे गया, यहाँ पे सपोर्ट फेस किया और ऊपर चला गया, फिर उसके बाद दूसरी बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, ऊपर चला गया और ये ऊपर जाकर के फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आ गया, और फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आ गया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया और ऊपर चला गया, क्लियर। तो यहाँ पे ये डाउन ट्रेंड है, समझ रहे ना। लाइन किस तरफ जा रही है, लाइन लाइन झुकी हुई है नीचे की तरफ ना। ये देखिए सिर्फ मैं आपको सिखा रहा हूं, ये मैं आपको बता रहा हूं, इसकी पहचान कर लो, पहचानना जरूरी होता है। फिर बाद में आप देखोगे कि, कि इसमें ट्रेड करना है या नहीं करना है, करूं या नहीं करूं, वो सब अलग चीज है, पहले पहचान करो, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पे देखिए आपको ट्रेंड मिल गया, ट्रेंडिंग support and resistance, ये ऊपर वाला रेजिस्टेंस हो गया, नीचे वाला सपोर्ट हो गया, क्लियर। चलो अब हम चलते हैं आगे की डेफिनेशन क्या है हमारी, अगर कुछ है तो, शायद नहीं है। ये वाला how to identify support and resistance, clear. तो देखिए सबसे पहले मैं आपको सिखा देता हूं कि support and resistance बनाना कैसे है। कोई चार्ट आप अगर ओपन कर लो तो वो चार्ट आप कैसे देखोगे, उसमें सपोर्ट कैसे बनाना है, रेजिस्टेंस कैसे बनाना है, वो बताता हूं, और उसके पीछे की साइकोलॉजी क्या होती है मैं वो बताता हूं। तो देखिए सबसे पहले तो मैं साइकोलॉजी पे चला जाता हूं। यहाँ पे निफ्टी है, देखिए क्यों support and resistance बेनिफिट देता है, क्यों सबसे ज्यादा लोग इसमें ट्रेड करते हैं, इसके पीछे की मैं साइकोलॉजी बताता हूं। वो साइकोलॉजी शायद आपने कहीं नहीं पढ़ी होगी या कहीं नहीं सुनी होगी। क्लियर? आप समझ जाओगे कि आपको क्या यहां पे मिलने वाला है stockia के YouTube channel पे। Support and Resistance क्यों काम करता है, सबसे ज्यादा लोग क्यों उसमें ट्रेड करते हैं, आपको वो आइडिया मिल जाएगा। चलिए अब support and Resistance की पहचान, सबसे पहले अगर आपको support and Resistance पहचान करनी है तो कैंडल स्टिक मत ओपन करिए। कैंडल स्टिक अभी आप, आप अभी नए हो ना, बिगिनर हो ना, तो कैंडल स्टिक चार्ट मत लगाइए, आप लाइन चार्ट लगाइए। क्या लगाइए? Line chart. Line chart में आपको सबसे अच्छे से पता चल जाएगा कि support and Resistance कहाँ है। समझ रहे हो ना? देखो यहाँ पे ये लेवल है, यहाँ पे ये लेवल है, यहाँ पे ये लेवल है support resistance, यहाँ पे ये लेवल है रेजिस्टेंस, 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 यहाँ पे ये लेवल है सपोर्ट, यहाँ पे ये लेवल है सपोर्ट, यहाँ पे ये लेवल है सपोर्ट, यहाँ पे ये लेवल है सपोर्ट। यहाँ पे देखिए एक सपोर्ट, दो सपोर्ट, तीन सपोर्ट, चार सपोर्ट, इसको पकड़ सकते हैं, चार सपोर्ट, पांच सपोर्ट, ये सपोर्ट है। आप लाइन चार्ट ओपन करके देखिए, आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस की पहचान अच्छे से हो जाएगी। कैंडल स्टिक बनाओगे तो वो फालतू कंफ्यूज हो जाओगे। आगे जब ये एक्सपर्ट हो जाना, दो तीन महीने इसको सीख लेना, प्रैक्टिस कर लेना, ट्रेडिंग कर लेना, प्रॉफिट कमा लेना, फिर इसको कैंडल स्टिक में आ जाना। क्लियर? ओके। तो देखिए ये क्यों काम करता है सबसे ज्यादा और क्यों इसमें ट्रेडिंग होती है। तो देखिए लोगों की साइकोलॉजी होती है ना, जैसे आप चार्ट ओपन करके बैठे हो तो आपको क्या लगता है कि इंडिया में बाकी लोग खाली बैठे हुए हैं, बाकी लोग अंधे हैं, उनको मालूम ही नहीं है, वो ट्रेडर को कॉल करेंगे, अपने आरएम को कॉल करेंगे और भाव पूछेंगे। नहीं, वो भी बैठे हैं। इंडिया में दो टाइप के ट्रेडर होते हैं, मैं बता देता हूं। पहला ऐसा ट्रेडर है जो चार्ट देख करके ट्रेडिंग करता है और दूसरा ऐसा ट्रेडर है जो चार्ट नहीं देखता, वो लेकर के बैठ जाता है, वो उसको बोलते हैं डीआईआई और ये सब। चार्ट इवन सभी देखते हैं। तो देखिए सबसे ज्यादा अगर आप लगता है तो सभी लोग ट्रेडिंग करने ही बैठे हैं, सब लोगों को चार्ट, सबके सामने चार्ट ओपन बैठा हुआ है, और आपको क्या लगता है कि वो सब नहीं, उनको नॉलेज है, सभी को नॉलेज है, सबको सबसे ज्यादा नॉलेज है। इस इंडस्ट्री में सब हर एक एक दूसरे का बाप है, समझ रहे हो ना? इस इंडस्ट्री में हर एक एक दूसरे का बाप है, सबको सबसे ज्यादा नॉलेज है। तो देखिए अगर प्राइस यहां पे मूव हुई, क्लियर, वापस नीचे गई, सपोर्ट लिया इसने, फिर वापस ये ट्रेंड बना छोटा सा, ये चैनल बना, ये चैनल बना कि नहीं बना, एक दो तीन, ये चैनल, एक दो तीन, ये चैनल, ये छोटा सा चैनल बना। उसके बाद देखिए यहां पे एक नीचे गई, ऊपर आई, नीचे गई, ऊपर आई, नीचे गई। तो जब यहां पे सपोर्ट ले रहा है आप जैसे आप यहाँ पे देखो चार्ट देख रहे हो, यहाँ पे प्राइस ऊपर गई, नीचे आई, यहाँ पे सपोर्ट लिया और फिर वापस ऊपर गई और फिर वापस नीचे आई, फिर थोड़ा सा ऊपर जाकर के फिर वापस नीचे आई और वहीं से घूम गई, समझ रहे हो ना। तो अब देखिए दो साइकोलॉजी है। तो जिसने यहाँ से मूवमेंट ली है, यहाँ से चलो नहीं भी खरीदा ना कोई, यहाँ से किसी ने अगर शॉर्ट किया है, नहीं भी किया है, तो वो जब प्राइस नीचे आने लगेगी ना तो यहाँ पे वो देखेगा चलो ठीक है, वो इसका इंतजार करेगा, नहीं आया चलो ऊपर गया, फिर वो घूम गई ना, यहाँ से घूम गई कि नहीं। अब फिर जब नीचे आ गई तो वो जान जाता है कि यहाँ पे सपोर्ट लेगी ही लेगी प्राइस, समझ रहे हो ना, यहाँ पे प्राइस सपोर्ट लेगी ही लेगी। और जब उसको मालूम है कि यहाँ पे सपोर्ट लेगी तो ठीक आपकी तरह सब लोग ऐसा ही सोचते हैं, सब लोग ऐसा ही सोचते हैं कि बस सपोर्ट लेगा, सपोर्ट लेगा, ऐसा मान करके सब लोग ऑर्डर डालते हैं, ऑर्डर डालते हैं, डिमांड बढ़ जाती है, सप्लाई कम हो जाती है, जैसे ही डिमांड बढ़ती है प्राइस वापस घूम जाती है। और कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ये लोगों की साइकोलॉजी है बस, और कुछ नहीं। जैसे सभी को लगता है जब ये ऊपर गई तो यहां से घूम रही है ना दो बार, तो जब यहां पे आई तो लोगों को मालूम है यार अब यहां से घूमेगी, नीचे आएगी, नीचे आएगी, तो लोग क्या करते हैं, शॉर्ट करते हैं, यहां नीचे वाले प्रॉफिट बुक कर लेते हैं और जो नए वाले हैं वो शॉर्ट कर लेते हैं। जब शॉर्ट करते हैं तो सभी ये देख करके शॉर्ट करने लग जाते हैं, और जब सब शॉर्ट करने लग जाते हैं तो प्राइस नीचे चली जाती है। क्यों? क्योंकि सप्लाई बढ़ जाती है, डिमांड घट जाती है और फिर वो प्राइस नीचे आ जाती है। तो जैसे आपको मालूम है कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहाँ है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस किस जगह बना हुआ है, वहां पे काम करेगा, ऐसा सभी लोग जानते हैं और मानते हैं, और फिर उसी के हिसाब से ट्रेड करते हैं। और जब ट्रेड करते हैं तो वो एक्चुअल में डिमांड एंड सप्लाई का मिसमैच होता है और उसके हिसाब से मूवमेंट ऊपर नीचे मिलती है। यही है, सभी को मालूम है कि सपोर्ट लेगा नहीं लेगा, क्लियर, तो सबको मालूम है। तो अब मैं आ जाता हूं अपने कैंडलस्टिक चार्ट पे, और इससे पहले मैं आ जाता हूं थोड़ा सा और अगर मैं आपको दिखाना चाहूं कि और अच्छा सपोर्ट लॉन्ग टर्म में क्या होता है। देखिए मैंने सपोर्ट बताया ना कि जब भी छोटा टाइम फ्रेम होगा तो वहां पे कई सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनेंगे उसी टाइम फ्रेम में, समझ रहे हो ना। फिर जैसे जैसे आपका टाइम फ्रेम बड़ा होगा वैसे कई सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनेंगे उसी टाइम फ्रेम में। फिर और ज्यादा बड़ा टाइम फ्रेम होगा उसमें कई ज्यादा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनेंगे उसी टाइम फ्रेम में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस किस तरीके से बन रहा है, कहाँ पे काम कर रहा है, इस कंपनी को हम देख लेते हैं। चलिए, तो ये हो गया ट्रेंडिंग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। चलिए मैं इसको समझ समझा लेता हूं। ये आपका ट्रेंडिंग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हो गया, ओके। और ये हो गया आपका, ये देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन यहां पे, ये हो गया आपका फ्लैट सपोर्ट, क्लियर। तो देखिए जब ये स्टॉक यहाँ पे आया और ये नीचे आया, यहाँ से वो सपोर्ट लेकर के घूमा, तो ये मैं वीकली टाइम फ्रेम लगाया हुआ है भैया, मैं एक वीक की चार्ट देख रहा हूं, समझ रहे ना। यहाँ पे प्राइस देख लो, ये 16 मार्च 11 मार्च का है, 11 मार्च 26 फरवरी ये सब का है, 26 फरवरी 19 फरवरी ये फरवरी देख रहे हो, और ये क्या देख रहे हो 2019, तीन साल बाद, समझ रहे हो ना, ये तीन साल का गैप है। और यहाँ पे फिर देखो ये भी है लगभग छह सात महीने का गैप। तो मैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कितने टाइम फ्रेम में कैसे काम करता है वो सिखा रहा हूं, आगे चल के मैं बताऊंगा कि कैसे ट्रेड करना है, समझ रहे हो ना। तो सीखो पहले, अभी सीखो शांति से। तो ये देखिए यहाँ पे ट्रेड, यहाँ पे डिमांड बढ़ गई, क्लियर, सप्लाई घट गई, प्राइस प्राइस ऊपर चली गई, वापस नीचे आई, फिर वापस ऊपर गई। तो ये कितना था, यहाँ पे एक सपोर्ट बना हुआ था। तो जब प्राइस वापस घूमते घूमते नीचे आई तो सबको तो मालूम ही है ना, ये ये चार्ट किसी ने नहीं देखा, सब देख रहे हैं, सब लोग देख रहे हैं। यहाँ पे डीआईआई भी देख रहे हैं, एफआईआई भी देख रहे हैं, mutual fund investor, mutual fund fund manager भी देख रहे हैं, और आपकी तरह हम हमारे तुम्हारे छोटे मोटे ट्रेडर भी देख रहे हैं। सबको मालूम है यहाँ पे सपोर्ट लेगा और घूमेगा। देखो सबने ऑर्डर डाला, डिमांड बढ़ गई, सप्लाई घट गई, प्राइस ऊपर चली गई, चली गई कि नहीं चली गई। फिर चलो अब नीचे आई, वापस इनको मालूम था कि दो बार सपोर्ट ले रखी है तो वापस ये घूमेगी, वापस यहाँ पे डिमांड बढ़ी, वापस ऊपर चली गई, फिर उसके बाद तोड़ दी। यही मैं सिखाऊंगा कि काम करेगी या नहीं करेगी आगे तीसरे पार्ट में। तो जो भी टाइम फ्रेम जितना बड़ा होगा, हर एक टाइम फ्रेम में अलग अलग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस दिखाई देंगे। और ये जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनते हैं सिर्फ और सिर्फ ट्रेडर की साइकोलॉजी होती है। लोगों को मालूम होता है कि यहाँ से सपोर्ट लेकर के लेगा, वहां पे सिर्फ फिर ऑर्डर आ जाते हैं, ऐसा मानना होता है लोगों का, इसकी वजह से ऑर्डर आ जाते हैं। ऑर्डर आते हैं, आने की वजह से डिमांड एंड सप्लाई मिसमैच होती है, जिस, जो जिसकी जिसका पलड़ा भारी उसका जोन बना, डिमांड का पलड़ा भारी तो सपोर्ट बन गया, सप्लाई का पलड़ा भारी तो रेजिस्टेंस बन गया। समझ रहे हो ना, सीधे सीधे जिसकी लाठी उसकी भैंस, और जो अच्छा ट्रेड करेगा उसी का पैसा। तो अब देखिए ये चीज आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब मैं बताता हूं कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फेल कैसे होते हैं, क्लियर। तो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फेल होने का सबसे बड़ा रीजन है, पहला रीजन जो है वो है न्यूज। देखिए इस दुनिया में जो इंडस्ट्री है स्टॉक मार्केट की, इसमें सबसे ज्यादा पावरफुल अगर कोई है तो वो है न्यूज। न्यूज जैसी होगी उसका इंपैक्ट मिलेगा, फिर दुनिया के सभी Technical इंडिकेटर्स धरे के रह, धरे रह जाएंगे। समझ रहे हो ना, न्यूज के सामने Technical इंडिकेटर्स नहीं काम करता। और ये भ्रम में मत रहना कि कोई न्यूज आएगी और उसका Technical इंडिकेटर बीट कर सकेगा, that's impossible in the market. Okay, अगर आप ऐसा मानते हो कि नहीं मैं न्यूज के सामने भी ट्रेड कर लूंगा, कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है, रिजल्ट जो आने वाला है तब तो ठीक है, पर आप ऐसा समझो कि न्यूज का इंपैक्ट नेगेटिव है और आप उसमें भी प्रॉफिट का ट्रेड लोगे, मतलब प्रॉफिट का मीन्स कि आप उसके अगेंस्ट में ट्रेड जाओगे, तो भैया दो चीज, या तो आप पागल हो या तो आप भगवान हो, और आपको जय हो। चलिए अब यहाँ पे देखिए support and resistance आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब मैं चलता हूँ दस स्टॉक में, मैं पहचानूंगा कैसे आपको support and resistance आइडेंटिफाई करना है, प्राइस एक्शन क्या होती है, किस हिसाब से, फिर मैं उसके बाद और बातें करूंगा। तो अब हम चलते हैं, लगभग मैं निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक चालू कर लेता हूं, निफ्टी फिफ्टी, समझ रहे हो ना। अब हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे अडानी एंटरप्राइजेस से, सॉरी अडानी अडानी पोर्ट से। तो देखिए मैंने क्या बोला था, आप लाइन चार्ट ओपन कर लीजिए, समझ रहे हो ना। लाइन चार्ट ओपन करेंगे तो आपको support and resistance पहचानना इजी हो जाएगा। तो चलिए support and resistance यहाँ पे मैं वीकली लगा रखा है, मैंने डेली, मैं डेली कर देता हूं। चलिए तो support and resistance कहाँ पे है देखो, जैसे अच्छा दूसरी चीज, support and resistance बनेगा कैसे और बनेगा क्यों, ये तो मैंने बताया नहीं, चलिए सॉरी। अब मैं बताता हूं कि support and resistance बनता कब है। एक तो मैंने बता दिया कि भाई एक बार बन गया है तो support and resistance कैसे बनता है, उसको बोलते हैं प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन का मतलब क्या है कि जब भी प्राइस किसी पर्टिकुलर लेवल को तोड़ करके ऊपर जाती है, ऊपर जाती है, ऊपर जाती है, ऊपर जाती है और वो वापस नीचे आती है, तो जो नीचे वाला लेवल होता है ना, उसके लिए सपोर्ट का काम करने लग जाता है। क्लियर? और ये वीडियो मैं इसे ये अभी अभी मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये सेकंड पार्ट में आएगा, ये बेसिक वर्जन में बता बना रहा हूं demand and sorry support and resistance का। तो देखिए यहां से प्राइस इसके नीचे थी, प्राइस ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, वापस नीचे आई, तो यहाँ पे एक ये जो मैंने बताया जो नीचे वाला है उसके लिए सपोर्ट का काम करेगा, और फिर वहीं से सपोर्ट बन जाता है, लोगों की ग्रिड बढ़ जाती है, लोग बायर बाई करना शुरू कर देते हैं, डिमांड आ जाती है, डिमांड बढ़ जाती है, प्राइस ऊपर चली जाती है। और जब वापस नीचे आते हैं तो ये पहले से जोन बना हुआ है, उनको मालूम है, तो वापस ये वाला जोन वापस उसको सपोर्ट करेगा, मालूम है, तो यहाँ पे लोग बाइंग करना शुरू कर देते हैं, तो ये टोटल सपोर्ट का काम करता है। फिर प्राइस ऊपर चली जाती है, क्लियर। अब देखिए यहाँ पे फिर प्राइस ऊपर गई, तो अब देखिए यहाँ पे छोटे छोटे support resistance है। कैसे, यहाँ पे देखिए प्राइस ऊपर गई, क्लियर, ऊपर गई और नीचे आई, तो एक देखिए यहाँ पे सपोर्ट बना। चलिए मैं इसको ड्रॉ कर लेता हूं। यहां से प्राइस आई, ये गई, ये गई, ये गई, ये गई, ये गई, और ये नीचे आई ना, तो यहाँ पे सपोर्ट बना कौन सा, ये वाला सपोर्ट बना, ये वाले, ये वाला सपोर्ट बना, समझ रहे हो ना, ये वाला सपोर्ट बना। फिर उसके बाद प्राइस ऊपर गई, नीचे आई, तो फिर कौन सा सपोर्ट बना, यही वाला सपोर्ट बना। ये जोन में जब बताऊंगा सेकंड वीडियो में तो आपको समझ में आएगा कि जोन क्या होता है। ये एक्चुअली जोन में बनता है। जोन मतलब वही भाई दो पांच रुपए ऊपर नीचे होगा ना, आपको परफेक्ट मिलेगा, आप भगवान थोड़ी हो। फिर ऊपर गई प्राइस, फिर ऊपर गई प्राइस, फिर ऊपर गई प्राइस, और फिर जब नीचे आई तो सपोर्ट कहाँ पे लिया उसने, ये सपोर्ट लिया यहाँ पे। और अगर देखोगे डॉट ये तो ये सपोर्ट लिया, क्लियर। फिर वापस ऊपर गई, फिर नीचे आई, फिर वही सपोर्ट बना, फिर वापस प्राइस ऊपर गई, फिर वापस गई, फिर ऊपर गई, फिर नीचे आई, ये सपोर्ट बना।
समझ रहे हो ना, ये सपोर्ट बना, यहाँ पे ये सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गई। तो छोटे छोटे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होते हैं, समझ रहे हो ना। मैंने बताया हुआ पहली बार कि छोटे टाइम फ्रेम में या एक ही टाइम फ्रेम में कई सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होंगे। जैसे जैसे आप टाइम फ्रेम चेंज करोगे आपको अलग अलग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मिलते चले जाएंगे। क्लियर। जैसे ये बड़ी सी बात है, जैसे एक बड़ी सी मोटी सी पाइप लो, उसके अंदर उससे छोटी पाइप लो, उसके अंदर उससे छोटी पाइप लो, उसके अंदर एक छोटी उससे पाइप लो, ऐसे पाइपों का भंडार खड़ा कर दो। अब देखिए ऊपर चला गया, वापस नीचे आई, तो सपोर्ट कहाँ पे लिया, ये सपोर्ट बना, समझ रहे हो ना। यहाँ पे फिर आई, फिर ये सपोर्ट लिया, और यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस कहाँ से फेस किया है, ये वाला। जब ऊपर गई यहाँ से तो ये रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आ गई, क्लियर, और ये गई तो ये वाला रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आई ये वाला सपोर्ट फेस किया, ऊपर गई ये वाला रेजिस्टेंस फेस किया, ये वाला रेजिस्टेंस मीन्स ये वाला है, क्लियर। अब देखो इसको मैं पूरा का पूरा कर देता हूँ। तो यहाँ पे और फिर ऊपर गई तो ये नीचे आई, तो यहाँ पे सपोर्ट कौन सा लिया है, ये वाला सपोर्ट लिया है, पुराना वाला सपोर्ट जो पहले से ही तैयार था, समझ रहे हो ना। ये सीखो, अच्छे से सीखो, वरना कुछ नहीं, कोई नहीं सिखाने वाला। यहाँ पे सब आपसे लाख पचास रुपए मांगेंगे, बोलेंगे भैया मेरी Technical analysis की क्लास क्लास ज्वाइन कर लो, मैं आपको सिखा दूंगा। कोई नहीं, कुछ नहीं सिखाता, यहाँ पे फ्री में बता रहा हूँ, उसको सीखो। अब चलिए, यहाँ पे सपोर्ट बना, फिर ऊपर गई नीचे, फिर नीचे आई, फिर वही सपोर्ट पुराना वाला। चलिए छोटा सा जोन तो मैंने बताई दे, फिर वो ऊपर गई, फिर नीचे आई, फिर ऊपर गई, और यहाँ पे देखिए ये ऊपर गई तो ये वाला पहले से ही रेजिस्टेंस था, उसको फेस करके नीचे आ गई, फिर वापस नीचे आ गई, फिर ये ऊपर गई, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आ गया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिया, फिर उसके बाद ये अगला वाला रेजिस्टेंस फेस किया। चलो कहाँ जाओगे तुम, हम तुमको पकड़ के मारेंगे, कहीं जाने नहीं देंगे। चलिए यहाँ पे ये वाला रेजिस्टेंस था, तो इसके नीचे ये वाला रेजिस्टेंस तीन बार फेस हुआ, एक दो तीन, फिर उसके ऊपर गया, ये वाला ब्रेकआउट मिला, इसी को बोलते हैं ब्रेकआउट, समझे। ब्रेकआउट आगे आपको बताऊंगा, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा। अब यहाँ पे गया तो ये वाला रेजिस्टेंस फेस किया, प्राइस नीचे आ गई, फिर नीचे आ गई, फिर यहाँ पे ये वाला सपोर्ट बना, क्लियर, फिर ऊपर गई, यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, पुराना वाला एक दो तीन, तीन बार रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे चली आई, ऊपर नीचे आई, तो यहाँ से फिर वो सपोर्ट नहीं बना, यहाँ पे न्यूज काम करी होगी, या फिर न्यूज मतलब यही तो है, कोरोना वायरस आ गया ना, कोरोना वायरस तबाही मचाने, यही तो है, इसीलिए तो इसी का रोना है ना, तबाही मचाने आ गई, तो यहाँ पे नुकसान हो गया, नीचे आ गया। तो जब भी मैंने बोला सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फेल कहाँ पे होगा, जब न्यूज आएगी। अब फेल क्यों होता है फिर से मैं बताता हूँ। पहला पॉइंट होता है न्यूज फेल हो जाएगा, कोई इंडिकेटर काम नहीं करेगा, जो भी उखाड़ना है उखाड़ लो। आगे दूसरा आता है कि भाई लोगों को तो मालूम ही है, दो लोग हैं ना, मैंने आपको पहले ही बोला था कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फेल कैसे होता है वो सिखा रहा हूं। दो लोग हैं यहाँ पे जो चार्ट देखते हैं और जो चार्ट नहीं देखते, क्लियर। तो जो चार्ट देख रहे हैं उनको तो मालूम ही है कि यहाँ पे सपोर्ट लेगा, क्लियर, तो चलो ऊपर चला गया। और जो चार्ट नहीं देखते हैं वो दबा करके सेल करते हैं, या फिर कोई एफआईआई या फिर डीआईआई की मोटी इन्वेस्टमेंट आ जाती है तो वहां से फेल हो जाता है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो फेल होने के यही रीजन है, क्लियर। क्योंकि अब उल्टी पोजीशन भी बन सकती है जिसको ब्रेकआउट बोलते हैं। ब्रेकआउट मीन्स चलिए ब्रेकआउट में आगे बताऊंगा, ब्रेकआउट यहाँ पे नहीं बताऊंगा। चलिए अब कोई दूसरा वाला मैं चार्ट लेता हूँ। ये सिर्फ आज मैं सिखाऊंगा और ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाना सिखाऊंगा और कुछ नहीं करूंगा। इसको जब जब तक जानोगे नहीं, सीखोगे नहीं अच्छे से, फिर दूसरा वाला वीडियो आएगा उस पर और आगे बढ़ूंगा, फिर तीसरा वाला जब वीडियो आएगा ना तो उसके ऊपर पचासों रुपये मतलब फिर कमाना आप। और फिर मैं लाइव ट्रेड करूंगा, दिखाऊंगा आपको कि देखिए जो मैंने सिखाया उसी के बेस पे मैंने काम किया है और उसी के बेस पे प्रॉफिट मिला है, वो आप देखना। चलिए फिर ले लेते हैं बजाज फाइनेंस को ले लेते हैं, बड़ा अच्छा कम स्टॉक है, मैंने भी इसे परचेज किया है बहुत सामान इसके ईएमआई पे। तो देखिए ये वाला है, क्लियर। मैंने बताया हुआ है कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस कब बनेगा, जब किसी पर्टिकुलर प्राइस रेंज से प्राइस नीचे जाकर के ऊपर आएगी, क्रॉस करेगी और क्रॉस करके फिर ऊपर चली जाएगी, तो रेजिस्टेंस अगर होगा पिछला तो बनेगा, नहीं होगा तो डिमांड एंड सप्लाई मिसमैच की वजह से नीचे आएगा या फिर न्यूज की वजह से नीचे आएगा, लेकिन वो सपोर्ट पिछले जोन को पकड़ेगा। यहाँ पे देखिए ये वाला सपोर्ट लिया इसने, चलिए यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया और यहाँ पे ये वाला सपोर्ट लिया इसने, फिर प्राइस ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई और ऊपर गई, तो यहाँ पे सपोर्ट कौन सा बना, ये वाला सपोर्ट बना, समझ रहे हो ना, ये वाला सपोर्ट बना। फिर वो प्राइस ऊपर गई तो ये वाला वही पहला पुराना वाला सपोर्ट था, ये वाला सपोर्ट बना। यहाँ पे देखो फिर प्राइस नीचे आई, फिर प्राइस ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई और नीचे आई। ये कोरोना वायरस है जिसने बर्बाद कर दी। कोरोना वायरस में भी सपोर्ट लिया कहाँ, ये वाला, ये देख रहे हो ना, कौन कहेगा तुम्हें। कोरोना वायरस में दुनिया और न्यूज़ चैनल वाले बोलेंगे बेच के निकल जाओ, घर भाग जाओ, सब लोग बोलेंगे बेच के निकल जाओ, घर भाग जाओ, लेकिन stockia बता रहा है कि चार्ट देखो और सीखो, समझो, ट्रेड करो खुद के दम पर, किसी की मत सुनो, समझ रहे हो ना, किसी की मत सुनो, खुद के दम पे ट्रेड करो। ये हो गया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, वापस प्राइस ऊपर चली गई। चलिए और कोई स्टॉक देखते हैं ताकि आपको और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो। ग्रेसिम का हम बता ही चुके हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर बड़ा ही प्यारा स्टॉक है भाई। चलिए हिंदुस्तान यूनिलीवर में क्या हुआ, ये पर्टिकुलर यहाँ से मैं पकड़ता हूँ, ये पर्टिकुलर यहाँ से ये प्राइस गई, नीचे आई, यहाँ पे सपोर्ट लिया, प्राइस ऊपर गई, नीचे आई, यहाँ पे सपोर्ट लिया, प्राइस ऊपर गई, नीचे आई, यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर और पुराना वाला सपोर्ट होगा, चलिए मानते हैं इसको, लाइन ड्रॉ कर देते हैं, फिर ऊपर चली गई, फिर यहाँ से नीचे चली आई, वापस नीचे आई, यहाँ पे सपोर्ट लिया, क्लियर, वापस ऊपर चली गई, वापस ऊपर चली गई, वापस ऊपर चली गई, यहाँ से नीचे आई, ये पिछला वाला जोन रहा होगा या फिर डिमांड एंड सप्लाई मिसमैच रही होगी, नीचे आई और यहाँ पे सपोर्ट लिया, ये वाला, ये देख रहे हो ना, कोई नहीं सिखाएगा, ये वाला सपोर्ट लिया, क्लियर, ये पिछला वाला सपोर्ट लिया। देखो एक सपोर्ट टूटेगा तो दूसरा सपोर्ट लेगा ही लेगा, ये पाताल थोड़ी है कि ऐसे घुस के अंदर चला जाएगा, पाताल थोड़ी है यहाँ पे, पाताल नहीं है, यहाँ पे सपोर्ट बैठा हुआ है, वो उठा लेगा बाहुबली की तरह, समझ रहे हो ना, बाहुबली ने जैसे उठाया था उसमें शिवलिंग को, वैसे उठा लेगा वो। अब यहाँ पे देखिए ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आया, ये वाला सपोर्ट लिया, ये वाला, फिर ऊपर गया। चलो अब कोई और स्टॉक देखते हैं, महिंद्रा एंड महिंद्रा। चलो यहाँ देखो डेली ये वाला हो गया, यहाँ से प्राइस ऊपर गई, ऊपर गई, नीचे आया, ये वाला सपोर्ट लिया, ऊपर गया, ये वाला रेजिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे आया, ये वाला सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गई, नीचे आई, नीचे आई, नीचे आई, ऊपर गई, ऊपर गई, ऊपर गई, यहाँ से ये वाला रेजिस्टेंस फेस किया, फेस किया कि नहीं किया, यहाँ पे नीचे आई तो ये वाला पुराना वाला सपोर्ट था, सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे आई, फिर ये वाला सपोर्ट लिया, फिर ऊपर चला गया, ये वाला रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आया, फिर ऊपर चला गया, ये वाला ऊपर, फिर नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, एक दो तीन चार, बाप रे बाप कितनी बार सपोर्ट लेगा रे बाबा। यहाँ पे देखो सपोर्ट लिया, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, नीचे आया, वापस सपोर्ट लिया, अरे बाप रे छह बार, ऊपर गया, ऊपर गया, क्लियर, फिर नीचे आया, और जब नीचे आया तो ये पर्टिकुलर सपोर्ट हमेशा ऊपर जाता है और रेजिस्टेंस हमेशा नीचे आता है, ऐसा भी होता है, समझ रहे हो ना। ये सपोर्ट ऊपर चला गया, जब प्राइस ऊपर चली गई तो पिछला वाला सपोर्ट बन जाएगा, मैंने बोला ही है, और अगर वो टूटेगा तो ये वाला तो खड़ा ही है उठाने के लिए बाहुबली की तरह, जय माहिष्मती। अब ऊपर चलो, यहाँ पे ये ऊपर गया, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस मिसमैच हुआ, नीचे आ गया, यहाँ पे देखिए फिर सपोर्ट लिया, अरे वाह क्या बात है, कितनी बार सपोर्ट ले रहा है भाई, एक दो तीन चार पाँच छः, ये देख रहे हो ना। अगर अब भी नहीं सीखे मार्केट में पैसे कमाना, इन्वेस्टमेंट करना, तो फिर छोड़ दो, जॉब करो और कुछ मत करो। अब देखो यहाँ पे गया तो ये एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे चला गया, वापस फिर रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे चला गया, वापस फिर रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे चला गया, नीचे चला गया, और यहाँ पे देखो सपोर्ट तोड़ा, तो सपोर्ट तोड़ करके सपोर्ट कहाँ पे लिया, सपोर्ट लिया, मैंने बताया हुआ है कभी भी सपोर्ट नीचे आता है, तो यहाँ पे देखिए ये वाला सपोर्ट काम किया, ये वाला जहां से एक्चुअल जर्नी स्टार्ट हुई थी, कहाँ से, जहां से एक्चुअल में जर्नी स्टार्ट हुई थी, ये देखो एक, और ये थोड़ा सा जोन ले सकते हो, इसको छोड़ भी दो कोई बात नहीं, ये वाला हो गया, यहाँ से जहां से ये एक्चुअल में क्रॉस ओवर यहाँ पे हुआ था, ये क्रॉस हुआ था, इसी को सपोर्ट यहाँ पे लेकर के प्राइस वापस वो घूमी है। यहाँ पे कितना प्राइस था पता नहीं, लो बनाया हुआ है इसने 308 का, 308 से 300, 609 डबल हो गया सीधे सीधे। तो ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का कमाल है। ये मेरा पहला वीडियो था सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को मैंने सिखाया आपको, क्लियर। अब इसके आगे प्राइस वापस नहीं नीचे जाएगी या नहीं जाएगी ये तो मुझे दिखाई दिया, तो आप बोलोगे यार अभी ये तो दिखाई दे रहा है इसलिए ये बोल रहा है, तो अभी होगा कि नहीं। तो अब हम चलेंगे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेगा या नहीं लेगा वो मैं दिखाता हूं। अब सीख गया हूं ना, चलो अब हम एक्चुअल में देखेंगे कि यहां से सपोर्ट लेगा या नहीं लेगा। तो मैं रिवर्स जाऊंगा, रिवर्स मीन्स अब कोई कोई स्टॉक ले लेते हैं, कौन सा है, कोई स्टॉक ले लें, Mahindra and Mahindra, Reliance, State Bank of India, Sun Pharma, कौन सा ले, सन फार्मा ले लें, कैंडल स्टिक। चलो लेट्स जर्नी स्टार्ट।
क्लियर। अब देखो सपोर्ट लेगा या नहीं लेगा, यहाँ पे देखो ये एक बार सपोर्ट लिया है, फिर आगे चलते हैं तो आगर, अगर ये आगे ये ऊपर ऊपर गया, फिर वापस यहाँ पे एक सपोर्ट ले रहा है, ये वाला सपोर्ट बना है टोटल फाइनल। चलिए अब हम देखते हैं आगे सपोर्ट बनेगा, यही वाला वापस सपोर्ट बनेगा नहीं बनेगा। चलो प्राइस ऊपर चली गई, वापस ऊपर चली गई। अब देखो सपोर्ट कौन सा बन रहा है, हम देखते हैं ये वाला सपोर्ट अब बनने लगा। क्लियर, अब ये वाला सपोर्ट बनने लगा तो देखते हैं आगे इस पे सपोर्ट लेगा नहीं लेगा। चलो वापस वो फिर नीचे आई, वापस यही वाला पुराना वाला ही सपोर्ट लिया और वापस ऊपर चली गई। और Resistance कहाँ से लिया, Resistance यहाँ से ले रहा है, एक दो और तीन। अब चलो आगे देखते हैं। अब यहाँ पे देखो अगर जो प्राइस मूवमेंट चली गई तो सपोर्ट अब कौन सा बनेगा, ये वाला सपोर्ट बनेगा, समझ रहे हो ना। इसको मैं मार्क कर देता हूँ, ये वाला रेंज जो है वो सपोर्ट का काम करेगा। चलो अब आगे देखते हैं, देखो काम किया कि नहीं किया। आप बोलते हो कि सर आप ऐसे ही सिखा रहे हो, अरे भैया हमने इसको सीखा हुआ है। देखो यहाँ पे सेम काम किया ना, ये जोन टोटल सपोर्ट लिया कि नहीं लिया, इसको बोलते हैं सपोर्ट। फिर आगे काफी टाइम स्पेंड किया भाई, और फिर उसके बाद यहाँ पे देखो सपोर्ट लिया, ऊपर ही गया है भाई, नीचे नहीं आ रहा है। चलिए इसको छोड़ देते हैं, ये सही स्टॉक नहीं है, बड़ा लेंगे ना तो सही होगा। वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, अलग क्लास बनाने वाला हूँ, इसकी वजह से मैं वो नहीं ले रहा हूँ। तो support and resistance आपने सीख लिया। फिर नेक्स्ट वीडियो जब आएगा मेरा तो उसमें मैं परफेक्ट और ट्रेड कराऊंगा, किसमें कैसे करते हैं वो चीज़ें सिखाऊंगा, सपोर्ट लेगा या नहीं लेगा उसको सिखाऊंगा, आगे चल के और कितने टाइप के support and resistance बन सकते हैं उसको प्री आइडेंटिफाइड प्री प्लान करना सिखाऊंगा। फिर उसके बाद तीसरा, इसमें दो चीज़ें होती हैं, जब आगे आपका इसमें इंडिकेटर्स आते हैं जो आपको बताएंगे कि भाई ये सपोर्ट काम करेगा या नहीं करेगा, ये Resistance काम करेगा नहीं करेगा। तो जो तीसरा वीडियो होगा उसमें support and resistance के साथ साथ इंडिकेटर्स, दो इंडिकेटर्स इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला होता है मूविंग एवरेज और दूसरा आता है फिबोनाची।
क्लियर? तो ये दोनों मैं सिखाऊंगा, उसकी एक्सपर्टीज होगी। जब तीन वीडियो इसका बन जाएगा, ये पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट आएगा, तीसरा पार्ट आएगा, जब तीनों पार्ट बन जाएंगे, तीनों पार्ट देख लेना, उसके ऊपर मैं ट्रेड लूंगा। ट्रेड लेने के बाद आपको दिखाऊंगा कि ये जो साइकोलॉजी मैंने सिखाया था इसी के ऊपर मैंने ट्रेड लिया है, देखो कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, वो समझ में आपको क्लियर क्लियर आ जाएगा। सो अभी के लिए इतना अच्छा है, आप चार्ट ओपन करके डिमांड और सप्लाई के हिसाब से जहां पे मिसमैच हो रहा है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहां पे बन रहा है, उसको आइडेंटिफाई करना सीखो, अलग अलग टाइम फ्रेम पे सीखो। Thank you, wish you all the best. और अगर ये अच्छा लगा हो तो चैनल को Subscribe करो, लोगों के साथ शेयर करो और सीखो। ये बेसिक है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सी चीज़ें हैं, ऐसा नहीं कि मुझे मालूम नहीं है, मुझे मालूम सब कुछ है, पर मैं आपके दिमाग में उतनी ही चीज़ें डालना चाहता हूँ जितना आपका दिमाग ग्रास्प कर ले, वो हैंडल कर सके। So thank you, wish you all the best.